हेलो एवरीवन, मैं Shubham Chaturvedi concept competitive classes Madan Mahal Jabalpur से आप सभी के लिए रीजनिंग का टॉपिक लेकर आया हूँ डाइस। इस वीडियो में हम डाइस के सभी कॉन्सेप्ट्स को बहुत बढ़िया तरीके से समझेंगे और आप यकीन मानिए कि यदि आप इन कॉन्सेप्ट्स को अच्छे से समझ लेते हैं तो उसके बाद आपको ये टॉपिक बहुत ही आसान लगेगा और आपके एग्जाम में यदि इसका क्वेश्चन आता है तो आप इसे बहुत ही आसानी से कम समय में कर लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि क्या है आपका कॉन्सेप्ट इसका। सबसे पहले बात करते हैं डाइस की डेफिनेशन। तो डाइस की डेफिनेशन क्या होती है कि a small square object with a different number of spots from 1 to 6 on each side used in certain games. मतलब कि डाइस क्या होता है, डाइस एक स्क्वायर ऑब्जेक्ट होता है जिसमें क्या होते हैं, डिफरेंट नंबर ऑफ स्पॉट्स होते हैं हर साइड में। और क्या होता है आपका कि इसका उपयोग कहाँ पर किया जाता है भाई, गेम्स के लिए किया जाता है। तो ये चीज़ आप याद रखिएगा। अब यदि हम बात करते हैं डाइस की, तो डाइस क्या होता है कि डाइस यदि हम बात करें तो आपको डाइस जो है एज अ क्यूब दिखता है। अब क्यूब क्या होता है, एक थ्री डी ऑब्जेक्ट होता है, मतलब कि डाइस भी थ्री डी है। अब डाइस थ्री डी है मतलब कि आपको डाइस के एक बार में टोटल कितने फेसेस दिखेंगे, तीन फेसेस दिखेंगे। मतलब यदि आपके सामने डाइस रखा हुआ है तो आपको उसके टोटल कितने फेस दिखेंगे, तीन। एक दिखेगा टॉप, एक दिखेगा फ्रंट और एक या तो राइट या फिर लेफ्ट। तो डाइस के टोटल आपको तीन फेस दिखेंगे। अब यहाँ पे यदि हम बात करते हैं तो तीन फेस दिखते हैं, इसीलिए आपके एग्जाम में जो भी क्वेश्चंस डाइस के आएँगे आप याद रखिएगा आपको प्रत्येक डाइस में आपको तीन फेस तो दिखेंगे ही दिखेंगे। अब हम बात समझते हैं तो टाइप्स ऑफ डाइस यानी कि डाइस के प्रकार। तो जो डाइस होते हैं वो टू टाइप्स के होते हैं, एक होता है स्टैंडर्ड डाइस और एक होता है सिंपल डाइस। स्टैंडर्ड डाइस को बोला जाता है मानक पासा और सिंपल डाइस को बोला जाता है साधारण पासा। सिंपल डाइस को ही अंग्रेजी में कुछ लोग जनरल डाइस भी कहते हैं, तो ये चीज़ भी आप याद रखिएगा। अब क्या होता है स्टैंडर्ड डाइस और क्या होता है सिंपल डाइस, इसके बारे में बात करते हैं। तो standard dice contains only digits from 1 to 6, यानी कि सा-, आपका मानक पासा केवल और केवल क्या करता है भाई, अंक को डिनोट करता है। कहां से कहां तक रहते हैं इसमें अंक, 1 से लेके 6 तक। तो ये चीज आप याद रखिएगा। वहीं हम बात करते हैं सिंपल डाइस, तो simple dice contains Digits, symbol, colour, shape etcetera. तो जो साधारण पासा होता है इसमें आपके डिजिट्स होते हैं, सिंबल होते हैं, कलर होते हैं, शेप होते हैं और ये सब चीज़ें होती हैं। अब डिजिट का मतलब कि एक से लेके छः तक डिजिट्स होंगी। सिंबल की यदि बात करें या फिर और भी नंबर हो सकते हैं, इस पर याद रखिएगा। सिंबल की बात करें तो एट द रेट का सिंबल होगा, हैश का सिंबल होगा, ये सब सिंबल होंगे, स्टार का सिंबल हो सकता है। कलर की बात करें या तो अलग-अलग कलर रहेंगे, जैसे क्यूब में रहते हैं बच्चे सीखते हैं इसको, तो ये हो गए कलर रहेंगे, या फिर वो कलर लिख सकते हैं आपको कि ग्रीन हो गया, येलो हो गया, वाइट हो गया, तो ये कलर भी दिख सकते हैं आपको लिखे हुए। या फिर शेप हो गए, शेप में क्या हो गया आपका, ट्राइंगल हो गया, सर्कल हो गया, स्क्वायर हो गया, क्वाड्रिलेटरल हो गया, ये सब चीज़ें आपको दिखेंगी भाई। तो ये चीज़ आप याद रखिएगा कि सिंपल स्टैंडर्ड डाइस और सिंपल डाइस में क्या होता है। स्टैंडर्ड डाइस में केवल डिजिट होती है और सिंपल डाइस में डिजिट के साथ सिंबल, कलर, शेप ये सब चीज़ें भी होती हैं। अब यदि हम यहाँ पे इन दोनों डाइस को ध्यान से देखें तो आपको दोनों डाइस में एक चीज कॉमन दिख रही है, क्या हो गई भाई, डिजिट्स। अब दोनों में डिजिट्स होंगी तो आप कैसे पकड़ पाएंगे कि कौन सा स्टैंडर्ड डाइस है और कौन सा सिंपल डाइस है। तो चलिए उसके बारे में अब बात करते हैं कि यदि दोनों डाइस में डिजिट हैं तो हम फिर कैसे पकड़ पाएंगे कि कौन सा स्टैंडर्ड डाइस होगा और कौन सा सिंपल डाइस होगा। तो यहाँ पे सबसे पहले हम कॉन्सेप्ट समझते हैं स्टैंडर्ड डाइस का। तो मैंने आपको बताया कि standard dice contains only digits from one to six, यानी कि स्टैंडर्ड डाइस केवल एक से लेके छह तक के अंक दिखाता है भाई। अब यदि यहाँ पे बात करें तो इसका मेन कॉन्सेप्ट क्या है। इसका मेन कॉन्सेप्ट है कि in standard dice sum of two adjacent faces not equal to seven. मतलब कि स्टैंडर्ड डाइस में क्या होगा, मानक पासे में क्या होगा कि दो एडजेसेंट फेसेस, दो एडजेसेंट फेसेस मतलब दो अगल बगल के जो फेस होंगे, अगल बगल के जो फेस होंगे, कोई भी दो अगल बगल के फेस, उनका जो सम होगा वो कभी भी सेवन के इक्वल नहीं होगा। तो ये चीज आप याद रखिएगा कि स्टैंडर्ड डाइस में जो दो फेस हैं उस पे जो डिजिट्स होंगी उनका जो सम होगा अगल बगल वाले, उसका सम सेवन के इक्वल नहीं होगा, योगफल सात के बराबर नहीं होगा। जैसे आपके सामने ये डाइस रखा हुआ है, देखिए आप, यदि हम सबसे पहले इसके टॉप और ये राइट वाला जो है इस व्यू को देखते हैं और इनके डिजिट का सम निकालें तो छः और पाँच कितना हो जाएगा, ग्यारह, इसका सम आया ग्यारह। अब यहाँ पे यदि हम इनका देखें तो चलिए ये हो गया पाँच और चार, इन दोनों का सम किया तो ये कितना हो गया आपका चार, और यदि हमने इसका और ऊपर वाले का सम किया तो हो जाएगा चार और छः, टोटल कितना हो जाएगा भाई दस। अब यहाँ पे देखें तो कहीं भी हमारा दो अगल बगल की जो साइड है, यहाँ पे नौ होगा ये, अगर कहीं भी दो अगल बगल की जो साइड है उनका जो डिजिट्स का सम है वो आपको सेवन की इक्वल नहीं दिख रहा। अब सेवन की इक्वल नहीं दिख रहा है तो हो सकता है कि ये कौन सा डाइस हो आपका, स्टैंडर्ड डाइस है। ये कौन सा डाइस है आपका, स्टैंडर्ड डाइस। अब याद रखिएगा कि स्टैंडर्ड डाइस में आपकी वैल्यू क्या होती है, हमेशा फिक्स होती है, क्योंकि नाम ही स्टैंडर्ड है इसका मानक, तो स्टैंडर्ड डाइस में वैल्यू फिक्स होती है। तो आप इसको याद रखिएगा कि स्टैंडर्ड डाइस में एक के अपोजिट, एक के अपोजिट क्या होता है, छः। एक के अपोजिट छः होगा, छः के अपोजिट एक होगा, मतलब एक और छः आपस में क्या होते हैं, अपोजिट। ऐसे ही दो और पांच आपस में क्या होते हैं, अपोजिट। ऐसे ही तीन और चार ये भी आपस में क्या होते हैं, अपोजिट। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा कि स्टैंडर्ड डाइस में दो एडजेसेंट जो फेस हैं उस पे जो डिजिट्स होंगी उनका सम कभी भी सात के बराबर नहीं होता है। तो क्या हो जाएगा आपका, स्टैंडर्ड डाइस होगा, मतलब अगल बगल की जो साइड्स हैं उस पे जो नंबर होंगे उनका जो सम होगा, डिजिट का सम जो होगा सात के बराबर नहीं होगा। स्टैंडर्ड डाइस में एक के अपोजिट छह होगा, दो के अपोजिट पांच होगा और तीन के अपोजिट चार, या फिर छह के अपोजिट एक, पांच के अपोजिट दो और तीन के चार के अपोजिट तीन। तो I hope ये चीज आपको बहुत बढ़िया तरीके से क्लियर हो गई होगी। चलिए तो अब हम देखते हैं सिंपल डाइस को। सो सिंपल डाइस में क्या होता है भाई, simple dice contains digits, symbol, colour, shape etcetera. अब मैंने आपको बताया कि स्टैंडर्ड डाइस और सिंपल डाइस दोनों में कॉमन क्या चीज होती है, केवल डिजिट्स। यदि सिंबल, कलर और शेप है तो आप उसको तुरंत पहचान जाएंगे कि कौन सा डाइस है, सिंपल डाइस है। लेकिन यदि डिजिट्स है तो मैंने आपको बताया कि यदि दो एडजेसेंट साइड्स हैं उस पे जो डिजिट का सम है वो सात के इक्वल नहीं है तो कौन सा डाइस हो जाएगा, स्टैंडर्ड डाइस होगा। और यदि उनका जो सम है वो सात के इक्वल हो जाता है तो फिर कौन सा डाइस हो जाएगा, सिंपल डाइस हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए आप लिखा भी हुआ है कि in simple dice sum of two adjacent faces equal to seven, मतलब कि सिंपल डाइस में दो एडजेसेंट फेस के जो सम होता है डिजिट्स का वो कितने के बराबर होता है, सात का। तो अभी आप यहां से याद रखिएगा कि स्टैंडर्ड डाइस में अगल बगल का जो सम होगा वो सात के बराबर नहीं होगा और सिंपल डाइस में अगल बगल का सम सात के बराबर होगा। तो ये चीज आपको क्लियर रखनी है। अब जैसे यहाँ पे यदि आपके पास एक सिंपल डाइस गिवन है तो आप ध्यान से देखें, जैसे यहाँ पे हम देखें तो छः और छः और एक कितना हो गया आपका, ये सात हो गया। मतलब दो अगल बगल वाली डाइस जो, जो आपकी डिजिट है उसका सम कितने की इक्वल हो गया, सात। मतलब कि ये आपका कौन सा डाइस हो जाएगा, सिंपल डाइस हो जाएगा। अब स्टैंडर्ड डाइस में वैल्यू फिक्स होती है कि एक के अपोजिट छः हो गया, दो के अपोजिट पाँच हो गया, तीन के अपोजिट आपका कितना हो गया, चार। लेकिन यदि हम बात करते हैं, यदि हम बात करते हैं सिंपल डाइस में, तो सिंपल डाइस में कोई भी वैल्यू आप याद रखिएगा फिक्स नहीं हो सकती। सिंपल डाइस में कोई भी वैल्यू फिक्स नहीं हो सकती। तो यहाँ पे यदि हम बात करें तो एक के अपोजिट, देखिए अब यहाँ पे एक चीज आपको पता है कि यदि कोई डिजिट बगल में है, जो बगल वाला फेस है, क्या वो अपोजिट आ सकता है? कभी नहीं आ सकता। अब जैसे देखें, यदि इस डाइस में देखें तो छह के बगल में एक दिख रहा है आपको, एक और एक दिख रहा है चार। तो अब ये छह के बगल में एक और चार दिख रहा है तो कभी भी ये छह के पीछे नहीं आ सकता। तो मतलब याद रखिएगा कि जो डिजिट बगल में है वो कभी भी अपोजिट नहीं हो सकती। तो ये मैंने आपको कॉन्सेप्ट बता दिया कि स्टैंडर्ड डाइस में दो अगल बगल वाली साइड्स के जो डिजिट है उसका सम सात के बराबर नहीं होता, और सिंपल डाइस में अगल बगल की साइड का जो सम होता है वो सात के बराबर होता है। चलिए अब हम सिंपल डाइस को सॉल्व करने की मेथड देखते हैं कि सिंपल डाइस को कैसे सॉल्व किया जाता है। तो सिंपल डाइस को सॉल्व करने की याद रखिएगा कि टू मेथड्स होती हैं, दो मेथड होती हैं, और इन दोनों मेथड में आपको केवल और केवल क्या करना है कि सबसे पहले आपको इन दोनों मेथड में कॉमन देखना है। अब कॉमन फेस दो तरीके से देखेंगे, या तो देखेगा एक कॉमन फेस या फिर देखेंगे दो कॉमन फेस। तो उसको कैसे सॉल्व किया जाएगा तो उसको अब हम आगे देखते हैं। सबसे पहले मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप याद रखिएगा, जब भी यदि आपके सामने एक डाइस रहता है तो आप याद रखिएगा कि वो डाइस एक ही है, बस उस उस डाइस के डिफरेंट डिफरेंट व्यूज आपके सामने रिप्रेजेंट किए जाएंगे। अब ऐसा हो सकता है कि उस डाइस के दो व्यू रिप्रेजेंट किए जाएं या फिर तीन किए जा सकते हैं, चार किए जा सकते हैं, पांच किए जा सकते हैं। याद रखना कि डाइस एक ही रहेगा, उसके व्यू डिफरेंट डिफरेंट रहेंगे। तो यहाँ पे यदि हम देखें तो यहाँ पे भी हमको एक डाइस के दो व्यू डिफरेंट डिफरेंट व्यूज दिख रहे हैं। पहले पहले व्यू में हमको टॉप में क्या दिख रहा है तीन, और दूसरे व्यू में हमको टॉप में क्या दिख रहा है फाइव। अब यहाँ पे इसको सॉल्व करने की मेथड समझते हैं। तो सबसे पहले हम एक फेस को कॉमन देखने की मेथड, एक फेस कॉमन है, उस मेथड को समझते हैं कि उसको कैसे सॉल्व किया जाए। तो इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ। अब सभी लोग यहाँ से इसको एकदम फोकस से देखिएगा कि मैं आपको क्या बता रहा हूँ। तो सबसे पहले आपको ये कंडीशन बताऊंगा कि यदि आप याद रखिए कि डाइस में यदि डिजिट्स दिख रही हैं तो आपको दिमाग तभी लगाना है जब दो अगल बगल की डिजिट का सम टोटल कितने के बराबर आ जाए, सात के। यदि अगल बगल की डिजिट का टोटल सात के बराबर आता है तो ही वो हमको दिमाग लगाना है, अदरवाइज वो स्टैंडर्डाइज होगा। स्टैंडर्डाइज में एक के पीछे छः, दो के पीछे पाँच, तीन के पीछे चार होगा।
तो चलिए अब यहाँ पे हम देखते हैं तो एक ही डाइस है, उसके दो व्यू हैं। पहले व्यू में देखें तो देखिए तीन और पांच कितना हो गया आठ, ये सात नहीं आया, पांच और दो कितना आ गया सात। किसी एक व्यू में भी सेवन की इक्वल सम आ गया तो याद रखिएगा कि वो डाइस कौन सा डाइस होगा, सिंपल। तो ये आप याद रखिए कि ये कौन सा डाइस है, सिंपल डाइस है। अब ये सिंपल डाइस है तो इसको सॉल्व कैसे किया जाए। सॉल्व करने के लिए कुछ नहीं किया, सबसे पहले आपने दोनों डाइस में जो कॉमन फेस है उसको देखा। तो देखिए यहाँ पे है तीन, पाँच और दो और यहाँ पे है पाँच, छः और चार। यदि हम दोनों डाइस में कॉमन फेस देखें तो दोनों डाइस में हमें कॉमन फेस क्या दिख रहा है, फाइव दिख रहा है। अब दोनों डाइस में कॉमन फेस फाइव है तो अब हम क्या करते हैं कि इस डाइस का हम एक ओपन डाइस बनाते हैं। अब ओपन डाइस बनाने के लिए हमने क्या किया कि मैंने कुछ नहीं किया, सीधी सी बात है, डाइस में टोटल छह फेस हो गए तो यहाँ पे ले लिया पहला फेस, दूसरा फेस, तीसरा फेस, चौथा, पांचवा और छठवां, इस टाइप से ले लिया। अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा कि यहाँ पे यदि बात करूँ मैं तो यहाँ पे मैं इन नंबर्स को रखूंगा। तो अब चलिए देखते हैं। सबसे पहले अब यहाँ पे देखें तो दोनों डाइस में कॉमन क्या है भाई, फाइव, दोनों डाइस में फाइव कॉमन है तो मैं उस फाइव को लिख देता हूँ यहाँ पे इस ओपन डाइस में सबसे टॉप पे। I hope आपको क्लियर हो गया होगा। इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको दोनों डाइस में क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमना है। कैसे घूमना है, क्लॉकवाइज। तो चलिए घूमते हैं। पहले डाइस में घूमेंगे, पहले आएगा दो और फिर कितना आएगा तीन। तो चलिए ये लिखते हैं हम इसको यहाँ पे दो और फिर तीन। अब ऐसे ही दूसरे डाइस में घूमते हैं पांच से क्लॉकवाइज कॉमन से, तो ये आएगा छः और फिर कितना आएगा चार। तो ये लिख दिया मैंने यहाँ पे छः और फिर हो गया चार। अब यहाँ पे आपको भी पता है कि डाइस में एक से लेके छः तक के टोटल नंबर होते हैं। एक हो गया आपका दो, तीन, चार, पाँच, छः सब दिख रहा है, केवल एक नहीं दिख रहा। तो जो नहीं दिख रहा है आ, हमने क्या किया कि जो कॉमन था उसके अपोजिट में यहाँ पे लिख दिया भाई। ठीक, चलिए तो ये I hope आपको समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे मैंने क्या बताया। सबसे पहले मैंने आपको बताया कि आपको क्या करना है, एक कॉमन फेस देखना है, तो एक कॉमन फेस क्या हो गया आपका फाइव। उसके बाद फिर हम क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमे तो सीधी सी बात है, पहले आया दो फिर तीन, यहाँ पे आया छः और फिर चार, चार। तो यहाँ पे मैंने आपका कॉमन वाले को टॉप में लिखा, फिर पहले वाले में दो तीन आया तो ये दो तीन लिख दिया, उसके बाद दूसरे वाले में छः चार आया तो ये छः चार लिख दिया, अब बचा एक तो ये लिख दिया एक। तो ये हो गया इसका आपका ओपन डाइस, मतलब कि यदि हम इस डाइस को ओपन करेंगे तो ये हमको कुछ इस प्रकार से दिखेगा। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा कि यहाँ पे मैंने क्या बताया। अब यहाँ पे मैं आपको ओपन डाइस की सॉल्व करने की मेथड भी बता रहा हूं, तो आप ये चीज भी आप याद रखिएगा कि ओपन डाइस को कैसे सॉल्व किया जाएगा। तो ओपन डाइस को सॉल्व करने के लिए आप याद रखिए कि आपको क्या करना है, ओपन डाइस को सॉल्व करने के लिए हमेशा ऑल्टरनेट चलना है। आपको कैसा चलना है, ऑल्टरनेट चलना है। या तो ऑल्टरनेट चलना है रो वाइज, या फिर आपको ऑल्टरनेट कैसे चलना है भाई, कॉलम वाइज चलना है। तो आप ये चीज याद रखिएगा कि आपको क्या है, ओपन डाइस को सॉल्व करने के लिए ऑल्टरनेट चलना है। या तो आप ऑल्टरनेट चलेंगे रो वाइज, और या फिर आप ऑल्टरनेट कैसा चलेंगे, कॉलम वाइज। मतलब ऑल्टरनेट का मतलब एक डब्बा छोड़ के एक। तो यहाँ पे चलिए हम करते हैं, तो जैसे हम यहाँ पे सॉल्व करते हैं, पहले रो वाइज ऑल्टरनेट चलते हैं। अब देखिए पांच से हम रो वाइज तो नहीं चल सकते, कॉलम वाइज चल सकते हैं। यहाँ पे इससे रो वाइज ऑल्टरनेट देख सकते हैं। तो चलिए दो से रो वाइज ऑल्टरनेट चलते हैं, तो यहाँ पे दो, फिर एक डब्बा छोड़ा, फिर कितना आया छह। तो दो और छह ये हो गए आप, आपस में ऑल्टरनेट हो गए रो वाइज, मतलब कि दो के अपोजिट क्या हो जाएगा भाई, छह हो जाएगा। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा। ऐसे ही अब देखिए तीन, तीन से हम रो वाइज ऑल्टरनेट चलें तो देखिए तीन, फिर एक डब्बा छोड़ा, फिर कितना आया चार, मतलब कि तीन के अपोजिट क्या हो जाएगा चार। तो ये आपस में एक दूसरे के क्या हो गए भाई अपोजिट, कौन कौन से हो गए तीन और चार। अब देखिए पांच से, पांच से हम कॉलम वाइज ऑल्टरनेट चले, पांच एक डब्बा छोड़ा, फिर कितना आ गया आपका एक, मतलब कि पांच के अपोजिट क्या हो जाएगा आपका एक। तो पांच के अपोजिट क्या हो गया आपका एक। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा। ओपन डाइस में क्या करना है, आपको ऑल्टरनेट चलना है, या तो रो वाइज या फिर कॉलम वाइज, मतलब कि एक डब्बा छोड़ के एक डब्बा चलना है रो वाइज या फिर कॉलम वाइज। तो आप ओपन डाइस को भी सॉल्व कर सकते हैं। तो I hope आपको ये मेथड समझ में आ गई होगी। तो यदि एक डाइस के दो व्यू में एक फेस कॉमन है तो आप उस फेस को कॉमन को ऊपर ले लें, उसके बाद क्लॉकवाइज डायरेक्शन में बस कुछ नहीं करें, दोनों के लिख लें और जो बचा है उसको नीचे लिख लें, और ये हो जाएगा आपका ओपन डाइस। फिर एक डब्बा छोड़ के एक डब्बा आपको चलना है, तो यहाँ पे आप इसको सॉल्व कर लेंगे। तो ये हमारा सॉल्व हो गया। तो I hope आपको ये बहुत बढ़िया तरीके से क्लियर हो गया होगा। चलिए अब यहाँ पर हम ओपन डाइस को सॉल्व करने की दूसरी मेथड भी समझ लेते हैं। तो यहाँ पे हम इसकी दूसरी मेथड समझते हैं कि इसको कैसे सॉल्व किया जाएगा। जैसे पहली मेथड में मैंने आपको बताया कि पहली मेथड में आपको एक फेस कॉमन देखना है, तो दूसरी मेथड में आपको टोटल कितने फेस कॉमन देखना है, दो फेस कॉमन देखना है। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा। तो यहाँ पे यदि हम बात करते हैं मेथड टू, तो मेथड टू में हमको टोटल कितने फेस कॉमन देखने हैं, दो फेस कॉमन देखने हैं। तो यहाँ पे आप ध्यान से देखें तो सबसे पहले मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया है, तो इस चीज़ को फिर से रिवाइज कर रहा हूँ। कई लोग सेम गलती करते हैं।
आपको यदि डाइस है और डाइस में यदि डिजिट्स दी हुई हैं तो आपको दिमाग कब तक नहीं लगाना है, जब तक कि अगल बगल में जो टोटल है वो कितने के बराबर ना आ जाए, सात के बराबर ना आ जाए। तो यदि टोटल सात के बराबर आता है तो ही आपको दिमाग लगाना है, सात के बराबर टोटल नहीं आता है तो आपको दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। फिर वो वहाँ पे कौन सा डाइस होगा, स्टैंडर्ड डाइस होगा और उसमें एक के पीछे आपका छः, दो के पीछे पाँच और तीन के पीछे कितना होगा, चार होगा। तो चलिए यहाँ पे हम देखते हैं, तो यहाँ पे भी आपका एक ही डाइस है, उसके अलग-अलग दो व्यू आपको दिखाए गए हैं। पहले व्यू में टॉप में आपका एक है और तीन और पाँच अगल बगल है, और यहाँ पे टॉप में कितना है आपका तीन है दूसरे व्यू में और पाँच और दो अगल बगल है। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं कि क्या है। सबसे पहले हम टोटल सात देखें। हमें लाइसेंस कब मिलेगा सॉल्व करने का, जब टोटल सात आता है। पहले व्यू में देखा तीन और एक चार, पाँच और एक छः, पाँच और तीन आठ नहीं आया। दूसरे व्यू में तीन और पाँच आठ, पाँच और दो कितना आ गया सात। यहाँ पे टोटल सात आ गया, मतलब कि सीधी सी बात है कि ये कौन सा डाइस है, सिंपल डाइस है। अब चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो सिंपल डाइस में यहाँ पे हम देखते हैं, तो यहाँ पे आप देखें तो दो फेस आपको कॉमन दिख रहे होंगे। दो फेस कौन-कौन से दिख रहे हैं, देखें आप, यहाँ पे पाँच है तो यहाँ पे भी पाँच है, यहाँ पे तीन है तो यहाँ पे भी तीन है। मतलब कि इन दोनों डाइस, इन दोनों फेस में डाइस के दोनों व्यू में, इन दोनों व्यू में डाइस के आपको दो फेस कॉमन दिख रहे हैं। तो आपको प्रॉपर्टी क्या बता रहा हूं, अब आप ध्यान से समझिएगा। यदि किसी डाइस के व्यू में आपको दो फेस कॉमन दिखते हैं तो याद रखिएगा कि जो बचे हुए फेस होते हैं वो एक दूसरे के हमेशा क्या होते हैं, अपोजिट होते हैं। क्या प्रॉपर्टी बताई मैंने कि यदि आपको किसी डाइस के दो व्यू में दो फेस कॉमन दिखते हैं तो जो बचे हुए होंगे, जो बचे हुए फेस होंगे, याद रखिएगा वो क्या होते हैं, एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। तो यहाँ पे यदि हम देखें तो देखिए दोनों में पांच कॉमन है, दोनों में तीन कॉमन है। अब पहले पहले व्यू में बचा आपका एक और दूसरे व्यू में बचा दो, तो एक और दो एक दूसरे के अपोजिट होंगे, मतलब यहाँ पर एक के अपोजिट क्या हो जाएगा दो, और ऐसी दो के अपोजिट क्या हो जाएगा आपका एक। तो I hope आपको ये मेथड समझ में आ गई होगी। तो ये मैंने आपको डाइस को सॉल्व करने के सभी कॉन्सेप्ट बहुत बढ़िया तरीके से समझा दिए, और आप यकीन मानिए कि इन कॉन्सेप्ट को अच्छे से यदि आप समझ लेते हैं तो आपको डाइस के सभी क्वेश्चन बहुत आसानी से बन में बनेंगे। अब अगले पार्ट में हम डाइस के प्रैक्टिस सेशन करेंगे जिसमें बहुत बढ़िया बढ़िया प्रीवियस ईयर्स के जो भी क्वेश्चंस आए हुए हैं उन सभी क्वेश्चंस को हम सॉल्व करेंगे। और उसके बाद आप मान के चलिए कि यदि आप इन कॉन्सेप्ट और प्रैक्टिस सेशन को अच्छे से समझ लेते हैं तो आपका ये टॉपिक बहुत अच्छा और स्ट्रांग हो जाएगा। तो यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अपने दोस्तों तक इसे शेयर भी करें ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें और अपनी तैयारी को और मजबूत कर सकें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।